मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ मुजफ्फरपुर में क्यों हुआ केस दर्ज? क्या है भाजपा का महाराष्ट्र में ऑपरेशन लोटस? और राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विपक्षी सदस्यों का कैसे ली चुटकी? आज इन्हीं कुछ महत्वपूर्ण व मुख्य खबरों की चर्चा करेंगे SaraSach पर। नमस्कार आदाब, मैं मारूफ मिलन रहमानी। हमारी न्यूज़ वीडियोस को देखने के साथ साथ लाइक करें एवं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए शेयर करें और हाँ, हमारे यूट्यूब चैनल SaraSach को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए नज़र डालते आज की बड़ी खबरों पर। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और मुजफ्फरपुर जिला मजिस्ट्रेट समेत चौदह लोगों के खिलाफ मुजफ्फरपुर सिविल कोर्ट में केस दर्ज हुआ है। मुजफ्फरपुर सिविल कोर्ट के वकील जयचंद्र प्रसाद साहनी ने बताया कि चाकी सुहागपुर में मतदाता के रूप में अन्य पंचायत के लोगों के नाम सूचीबद्ध करने के मामले में इन सभी लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। बिहार के प्राइमरी स्कूलों में मैथिली की पढ़ाई फिर से शुरू होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस पर अपनी सहमति दे दी है। बिहार विधान परिषद में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रेमचंद मिश्रा ने सोमवार को राज्यपाल के अभिभाषण पर बोलते हुए कहा था कि मैथिली को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने के बावजूद उसकी पढ़ाई प्राइमरी स्कूलों में बंद करा दी गई है। इसकी फिर से पढ़ाई पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राजी हो गए हैं। देश के पाँच राज्यों में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्देनजर बिहार में कोरोना नियंत्रण को लेकर जांच व सतर्कता बढ़ाने का निर्देश दिया गया। मुख्य सचिव बिहार दीपक कुमार की अध्यक्षता में आयोजित उच्च स्तरीय बैठक में सभी जिलों के जिलाधिकारी व पुलिस अधीक्षकों को ये निर्देश दिए गए। पुडुचेरी में सरकार गिराने का आरोप लगाते हुए शिवसेना ने मोदी सरकार पर निशाना साधा है। पार्टी के मुखपत्र सामना के संपादकीय में शिवसेना ने लिखा कि पुडुचेरी में उपराज्यपाल रही किरण बेदी ने नारायण स्वामी सरकार को ठीक से काम करने नहीं दिया। भाजपा ने एक छोटा सा राज्य भी कांग्रेस के हाथ से खींच लिया। शिवसेना ने यह भी आरोप लगाया कि भाजपा अब मार्च-अप्रैल में महाराष्ट्र में ऑपरेशन लोटस की शुरुआत करेगी। देश में कोरोना वैक्सीन का दूसरा फेज एक मार्च से शुरू होगा। दस हजार सरकारी केंद्रों और बीस हजार निजी अस्पतालों में टीका लगाया जाएगा। इसमें चालीस से ऊपर बीमार लोगों और साठ साल के ऊपर सभी लोगों का वैक्सीनेशन होगा। अगर इस एज ग्रुप के लोग सरकारी केंद्रों में जाते हैं तो उनके लिए टीका मुफ्त होगा, लेकिन निजी अस्पताल में इसके लिए उन्हें पैसा देना होगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को पुडुचेरी में राष्ट्रपति शासन लागू करने की सिफारिश कर दी। पुडुचेरी के उपराज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन की सिफारिश के बाद मंत्रिमंडल ने बुधवार को इसका प्रपोजल राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को भेज दिया है। 22 फरवरी को विधानसभा में हुए फ्लोर टेस्ट के दौरान मुख्यमंत्री नारायण स्वामी बहुमत साबित नहीं कर पाए थे। इसके बाद उन्होंने राज्यपाल को इस्तीफा भेजा था।
राजस्थान में बुधवार को राज्य का बजट पेश किया गया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने घोषणाएं करते हुए विपक्षी सदस्यों की चुटकियां ली। इस पर सदन में ठहाके लगते रहे। सीएम ने सबसे पहले पशुओं के लिए 102 एम्बुलेंस सेवा का ऐलान किया। फिर विपक्ष की तरफ रुख करते हुए बोले, ये तो गाय का मामला है, कम से कम ताली तो बजा दो, मुंह नीचे करके क्यों बैठे हो, चेहरा ऊपर करो, ताली बजाओ, मुस्कुराओ। राजस्थान में वित्त मंत्रालय का प्रभार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के पास है। 26 जनवरी को लाल किला हिंसा मामले में आरोपी दीप सिद्धू जेल में है, लेकिन उसके फेसबुक अकाउंट पर एक बार फिर वीडियो अपलोड किया गया है। इस वीडियो में दीप सिद्धू ने खुद को निर्दोष बताया है और किसान नेताओं के भड़काऊ भाषण को दिखाए हैं। इस वीडियो में दीप सिद्धू ने प्रदर्शनकारियों को समझाता हुआ दिखाई दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बुधवार को लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा का नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर किए जाने पर चुटकी ली। कहा कि इसलिए हमने लखनऊ के स्टेडियम का नाम भगवान विष्णु के नाम पर रखा था, क्योंकि भगवान के आगे किसी नेता का नाम नहीं हो सकता। हम तो यूपी सरकार से कहेंगे कि हट जाइए, नौ महीने में एक और स्टेडियम बना देंगे। पश्चिम बंगाल की चुनावी लड़ाई में चेहरों पर दमकर दाव खेला जा रहा है। इसी कड़ी में भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी रहे मनोज तिवारी ने भी राजनीतिक पारी का आगाज कर दिया। मनोज तिवारी आज तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो गए। तृणमूल कांग्रेस प्रमुख ममता बनर्जी ने बुधवार को हुगली के डनपल ग्राउंड में रैली की। इसी रैली में मनोज तिवारी का उन्होंने टीएमसी में स्वागत किया। वहीं क्रिकेट की दुनिया से राजनीति में आए मनोज तिवारी ने बीजेपी को आड़े हाथों लिया। मनोज तिवारी ने कहा कि मैं एक क्रिकेटर हूं जिसने भारत का झंडा उठाया और मुझे जो प्यार मिला वो हिंदू या मुसलमान से नहीं बल्कि भारतीयों का था। ये थी आज की 10 बड़ी खबरें एवं प्रमुख खबरें। देखते रहिए SaraSach.